पूत कुपूत हो जाता है, लेकिन माता को माता कभी नहीं होती है। जिस समय मेरा बेटा मेरे पेट में पल रहा था, उस समय मुझे इतनी खुशी हुई कि शायद ही मेरा बेटा मेरा साथ दे सकता है और इस दरिंदे का बदला मेरा बेटा ही ले सकता है, चाहे मेरे कोख से बेटा होगा या बेटी हो। पहले वो मेरे सामने आ जाएगा तो मैं पहले उसको चप्पल निकाल के मारूंगी और उससे यही सवाल करूंगी कि आज मैं तेरे लिए चमाइन हो गई और जिस दिन तू हमको लेके गया था, क्या मैं उस दिन यादव थी कि उस दिन ठकुराइन थी? आज तूने मुझे नीच जाति का करके ठुकरा दिया साले, और आज मैं तेरे लिए चमाइन हो गई जब अधिकार देने की बारी आ गई। आज तरह तरह की राजेश यादव हमको धमकियां दे रहा है। आज मैं पूरे दावे से कह रही हूँ, मोहन यादव से, पप्पू यादव से, राजेश यादव की अगर है औकात तो अब आकर के मेरे घर में तू आग लगा दे, मुझे जान से मार दे, तो मैं जानूंगी कि असल तू यादव वंश का लड़का है। आज राजेश यादव ने बोल रहे हैं कि तुम जात की हरजन हो, जात की चमाइन हो, छोटी कास्ट की हो, तुम्हारा छुआ हुआ कोई पानी नहीं पी सकता है। आज मेरा तेरह साल का बेटा हो गया है, जब हक देने की बारी आ गई, अधिकार देने की बारी आ गई, पिता का नाम देने की बारी आ गई, तो राजेश यादव ने हमको धक्का दे करके बाहर कर दिया। अभी मेरी उम्र चौदह साल की है, आपकी उम्र करीब तीस और अट्ठाईस के बीच में है, और वो भी आप
अच्छा, उस उस समय उनकी उम्र अट्ठाईस तीस थी और आपकी चौदह थी।
जी बिल्कुल जी।
हमारे साथ वही महिला मौजूद हैं जिनकी वीडियो काफ़ी वायरल हो रही है और इनका आरोप है राजेश यादव के ऊपर। ये बता रही हैं कि वो इनके पति हैं और इनकी बगैर मर्जी से इनके साथ शारीरिक संबंध बनाते हैं, इनको घर से ले जाकर। और इनका एक बेटा है जो कि जिसकी उम्र कितना बाबू?
तेरह साल।
तेरह साल इनकी उम्र है। हाँ, हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं आखिर ऐसा उन्होंने इनके साथ क्यों किया, ये उनको पहले से जानती थी कि नहीं जानती थी, ऐसे किसी को कोई कैसे ले जा सकता है साथ में। कुसुम जी, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है।
जी।
हमें आप ये बताइए, देखिए कहीं भी आप बहुत सारी वीडियो देखती होंगी, बहुत से सारे ऐसी खबरें सुनती होंगी कि लोगों के लोग ये आरोप तो लगाते हैं कि हमारी बगैर मर्जी के साथ हमारे साथ संबंध बनाया गया, लेकिन कहीं ना कहीं बगैर मर्जी के साथ किसी के साथ कोई कैसे संबंध बना सकता है और आपको अपने घर से वो कैसे ज़बरदस्ती ले जा सकते हैं।
जी जी जी। सर देखिए, वो ज़बरदस्ती नहीं किया, क्योंकि देखिए दो हज़ार नौ में जब उससे हमसे मुलाकात हुई तो कार्यक्रम में हमसे उस राजेश से मुलाकात हुई। और कितने भैया लोग पूछते हैं कि वो रहने वाला कहाँ का है, तो मैं बता रही हूँ अपने वीडियो के माध्यम से कि राजेश यादव गायक, चोलापुर उसका थाना पड़ता है, जिला उसकी वाराणसी पड़ती है, ग्राम रामपुर, पोस्ट मदनाबीर कैथौर का निवासी है और बिरहा गाता है। तो राजेश यादव गायक से मेरी मुलाकात दो हज़ार नौ में होती है, वो भी बिरहा गाते दौरान। दूसरी मुलाकात फिर कार्यक्रम में होती है और तीसरी मुलाकात स्वयं वो मेरे घर आता है। और जब मेरे घर आता है राजेश यादव तो यही बोलता है कि कुसुम जी, हम इस सिलसिले से आए हैं तुम्हारे घर पे कि आप बहुत सुंदर गाती हो, आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है। हम लोग सोच रहे हैं कि हम और तुम मिल कर के एक साथ में अगर प्रोग्राम करेंगे, एक साथ में गाना रिकॉर्ड करेंगे, समाज में जाएगा, लोग देखेंगे तो हम लोग की और जो है कि इज़्ज़त बढ़ जाएगी, मान सम्मान बढ़ जाएगा, लोग देखेंगे तो हम लोग का और भी कार्यक्रम मिलेगा। यही सोच कर के राजेश यादव ने मेरे घर पे ये बातें उठाया और मेरे माता पिता से कहने लगा। तो हमारे माता पिता ने बोले कि ठीक है भैया, चलिए कोई बात नहीं, अगर हमारी बच्ची गा रही है तो अगर गाएगी नहीं तो लोग जानेंगे कैसे। यही बात में हमारे माता पिता ने बोले ठीक है। उसके बाद ने राजेश कहा कि चाचा जी हम कुसुम को लेकर के जाना चाहते हैं, क्या आप लोग राज़ी हैं? हमारे पिता बोले कि ठीक है।
लेकिन लेकिन कहीं ना कहीं उन्होंने आपके साथ छल किया ना।
जी बिल्कुल किया।
सुंदर गाती हैं कह के वो आपको पसंद करते थे, लेकिन उनका एक बहाना था आपको यहाँ से ले जाने के लिए।
जी। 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 जी।
कहीं ना कहीं वो आपको पसंद करते थे, लेकिन इजहार यहाँ ना करके आपको रूम में ले जाके इजहार करते हैं।
जी। जी बिल्कुल। और उसके बाद में हमारे पिताजी बोले कि अगर कुसुम को लेके जा रहे हो तो आ, मेरा भी गांव घर है, पास पड़ोस है, सारे लोग बोलेंगे कि अपने बेटी को किसके साथ भेज भेज रहा है। हमारे पिता बोले कि मैं खुद चलूँगा स्वयं कुसुम के साथ में, लेकिन राजेश ने बोला कि नहीं अंकल जी आप परेशान मत होइए, बस तीन दो तीन घंटे का बात है और जिस ही रिकॉर्डिंग ख़त्म होगी वैसे मैं कुसुम को आपके घर छोड़ दूँगा। और उसके बाद में हमारे पिताजी बोले कि ठीक है। राजेश यादव ने लेकर के हमको गया और बनारस कैंट लेके गया और जिस जगह लेके गया कि अभी भी वो जगह हमको याद है, अभी भी हमको पूरी जो वहाँ पे वो हमको रखा था सब कुछ हमको याद है और मैं दिखा भी सकती हूँ कि वो हमको कहाँ किस जगह रखा था। जब राजेश यादव ने हमको रूम में लेकर के पहुँचा तो मैं उससे सवाल उठाई कि भैया हमको जो है कि आप यहाँ पे रिकॉर्डिंग करने के लेकर के आए हैं तो, तो ना यहाँ पे पार्टी है ना यहाँ पे कोई साज बाज वाले हैं, तो रिकॉर्डिंग आखिर आप करेंगे तो कहाँ करेंगे। तब राजेश यादव ने बोला कि कुसुम जी ना ही हम कोई रिकॉर्ड करने आए हैं ना ही कोई गाना होगा, और जिस कार्यक्रम में हम आपको देखें उसी ही कार्यक्रम में हम आपको चाहने लगे, आप बहुत सुंदर गाती हो और हम आपसे शादी करेंगे।
तो आपने नहीं कहा कि आप, आप हमारे घर आके कहिए, हमारे माता पिता के पास हम सामने कहिए कि हम आपको चाहते हैं, आपकी शादी करना चाहते हैं, आप यहाँ लाके क्यों कह रहे हैं?
जी बिल्कुल मैंने कही, बिल्कुल मैंने कही कि राजेश जी देखिए आप जो बोल रहे हो वो सरे सर गलत है, क्योंकि अभी मेरी उम्र चौदह साल की है, आपकी उम्र करीब तीस और अट्ठाईस के बीच में है और वो भी आप
अच्छा, उस उस समय उनकी उम्र अट्ठाईस तीस थी और आपकी चौदह थी।
जी बिल्कुल जी। तो उसके बाद मैं बोली तो बोले कि नहीं देखिए इसमें जात बिरदरी की कोई बात नहीं। मैंने कहा कि देखिए आप यादव कास्ट के हैं, हम हरिजन कास्ट के हैं, भैया ये ज़माना नहीं समझेगा, क्योंकि देखिए आप बड़े कास्ट को, हम छोटे कास्ट के, ऐसा कभी हम लोग के साथ नहीं हो सकता है। लेकिन वही राजेश यादव ने कहा कि कलाकारों की कोई जात नहीं होती है। आज राजेश यादव ने बोल रहे हैं कि तुम जात की हरजन हो, जात की चमाइन हो, छोटी कास्ट की हो, तुम्हारा छुआ हुआ कोई पानी नहीं पी सकता है। आज मेरा तेरह साल का बेटा हो गया है, जब हक देने की बारी आ गई, अधिकार देने की बारी आ गई, पिता का नाम देने की बारी आ गई, तो राजेश यादव ने हमको धक्का दे करके बाहर कर दिया। तब मैं छोटी कास्ट की हो गई। और जिस समय वो साला कमीना लेकर के हमको गया था, उस समय तो मैं नीच जात की थी। जिस समय मेरे साथ गलत किया तो भी तो मैं जात की छोटी थी। लेकिन आज जब हक देने की बारी आई तो बोल रहा है कि तू जात की चमाइन है, जात की जो है कि हरजन कास्ट की है, नीच कास्ट की है। तो मैं आज यही जनता जनार्दन से कहना चाहती हूँ कि बाबा साहब ने भी तो छोटी कास्ट के थे, जो कि पूरे भारत का एक ही कलम से संविधान को लिखे पूरे भारत को आज़ाद किए। तो क्या भारत अपना आज़ाद हुआ तो क्या खाली उसमें चमार ही आज़ाद हुए और कोई बिरदरी आज़ाद नहीं हुई? बताइए आप।
हमारे देश के प्रधानमंत्री जी भी कहते हैं कि बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ का नारा लगाते हैं। उस नारे से आप लोग क्या सीखते हैं? कहीं ना कहीं ये नारा गलत साबित हो रहा है और आज बेटियों के ऊपर कितना जुल्म हो रहा, क्या हो रहा, आप लोग देख रहे हैं। ना तो बेटी रोड पे सुरक्षित है, ना घर पे सुरक्षित है, ना स्कूल में सुरक्षित है। तो आखिर अभी आप क्या चाहती हैं? क्या उनके साथ रहना चाहती हैं अपने बेटों को लेकर, या उनसे कुछ मांग करती हैं कि हमें ये चीज़ मिले, ये हक चाहिए उन्हें?
ऐसे दरिंदों के साथ कौन जिंदगी गुजार सकता है जो बिन बताए एक विश्वास, जो कि मेरे विश्वास को, मेरे माँ बाप की विश्वास को चकनाचूर कर दिया, उस दरिंदा को तो मैं तो अगर अपने सामने मैं यही सोच रही हूँ कि पहले वो मेरे सामने आ जाएगा तो मैं पहले उसको चप्पल निकाल के मारूंगी और उससे यही सवाल करूंगी कि आज मैं तेरे लिए चमाइन हो गई और जिस दिन तू हमको लेके गया था क्या मैं उस दिन यादव थी कि उस दिन ठकुराइन थी? आज तूने मुझे नीच जाति का करके ठुकरा दिया साले, और आज मैं तेरे लिए चमाइन हो गई जब अधिकार देने की बारी आ गई। आज तरह तरह की राजेश यादव हमको धमकियां दे रहा है। उसके पापा, उसके जो है कि पिता ने हमको धमकियां दिया। उसका पिता का नाम है मोहन यादव, जो कि कभी लिखता है, कभी लिखता है मोहन यादव कभी। तो कभी मैं कैसे मान लूँ? कभी वो होता है कि जो शीशा की तरह झलकता है, जो उसके अंदर जात पात की कोई बात नहीं होती है, वो कभी होता है। वही राजेश यादव के पिता मोहन यादव ने स्वयं हमको हमारे घर पे आकर के धमकियां दिया कि अगर आज की बात राजेश यादव से मिली, मेरे घर गई तो तेरे घर में आग लगा दूंगा, तेरे बेटे को उठवा लूंगा, तुझे जान से मरवा दूंगा। तो आज मैं पूरे दावे से कह रही हूँ, मोहन यादव से, पप्पू यादव से, राजेश यादव की अगर है औकात तो अब आकर के मेरे घर में तू आग लगा दे, मुझे जान से मार दे, तो मैं जानूंगी कि असल तू यादव वंश का लड़का है।
अगर राजेश यादव कहते हैं आपसे कि ठीक है हम आपको साथ में रखना चाहते हैं, तो आप क्या कहें?
मैं उनके साथ तो बिल्कुल नहीं जाऊंगी। और जो मैं
नहीं देखिए, अगर कोर्ट में वो बोलते हैं कि हम इनको साथ में रख, रखना चाहते हैं, तो कोर्ट भी तो यही कहेगा कि अब भाई अब तो ये राज़ी हैं, आप जाइए इनके साथ रहिए, आपको इनका हक दिया जाएगा, बाप का नाम दिया जाएगा, तो आप क्या करेंगी?
मैं उनके साथ देखिए कोर्ट भी अगर आदेश करता है तो मैं कोर्ट से यही निवेदन करूंगी कि अब तो मेरी ज़िंदगी ना ये सुहागन में किया था ना ही विधवा में, तो ये मुझसे शादी अगर करना चाहता है तो मैं शादी करूंगी, लेकिन उससे के साथ नहीं जाऊंगी।
अच्छा, एक बात और है, जब आप आप उनके साथ रहीं, आपसे आपके साथ वो ऐसा किया, गलत व्यवहार किया, आपके साथ संबंध बनाया, फिर आपने नहीं कहा कि आप हमसे शादी करिए?
जी बिल्कुल मैंने कहा, बिल्कुल मैंने कहा कि आप हमसे शादी कर लीजिए, मेरे पेट में बच्चा पल रहा है आपका, जो है कि ये समाज ये दुनिया क्या कहेगी, आज न कल ये बच्चा मेरा जन्म होगा तो लोग क्या कहेंगे कि बिन माता की शादी नहीं हुई और एक बेटा पैदा हो गया, इसका बाप कौन है, लोग नाजायज़ कहेंगे। लेकिन नहीं, वो मुझसे शादी नहीं किया। और जिस समय राजेश को पता चला कि ये माँ बनने वाली है, वही राजेश यादव ने बोला कि ये वारसन करवा दो, बच्चा गिरवा दो। लेकिन मैं बोली कि आप हमसे शादी करो या ना करो, आप जो है कि जितना भी हमको मारना है, जितना पीटना, जितना हमको दुख दर्द देना है दे दीजिए, लेकिन मैं अपने बच्चों को नहीं गिरा सकती हूँ। क्योंकि देखिए जय माँ सुहागन होती है या विधवा होती है, माँ का दर्द इतना महान होता है बेटे के लिए कि किसी हाल में लोग कहते हैं कि भले पूत कुपूत हो जाता है लेकिन माता को माता कभी नहीं होती है। जिस समय मेरा बेटा मेरे पेट में पल रहा था उस समय मुझे इतनी खुशी हुई कि शायद ही मेरा बेटा मेरा साथ दे सकता है और इस दरिंदे का बदला मेरा बेटा ही ले सकता है, चाहे मेरे कोख से बेटा होगा या बेटी होगा। मैं उससे इतना जो है कि उसको सबक सिखाऊंगी और उसको इतना साहस भर दूंगी कि वो स्वयं खुद अपने बाप से पूछेगा कि आखिर तुझे ये करना था मेरे माँ के साथ, तो मुझे क्यों पैदा किया। और मेरा बेटा हो या मेरी बेटी हो खुद अपने अधिकार ले सकती है। तो आज मेरा बेटा तैयार हो गया है तेरह साल का, राजेश यादव से खुद सामना करने के लिए और खुद अपना हक वो लेकर के रहेगा।
इतना सब होने के बाद क्या उनके घर वाले जानते हैं आपके और उनके संबंध के बारे में?
जी बिल्कुल जानता है, उसकी पत्नी भी जानती है। उसकी पत्नी भी मेरे घर खुद ही आई थी, खुद मेरे घर उसकी पत्नी आई थी नीतू यादव, जिसका नाम नीतू यादव है, मेरे घर पे आई थी, चढ़ करके धमकियां दे करके गई है कि आज के बाद तू मेरे पति के सामने कभी मत आना। उसकी पत्नी धमकियां हमको दे करके गई, उसका पिता मोहन यादव धमकियां दे करके गया, उसका भाई पप्पू यादव भी लोग धमकियां हमको दे करके गए हैं। सारे लोग जानते हैं, पूरी बिरहा जगत जानती है। कोई ऐसा गांव, कोई ऐसा घर, कोई ऐसा जो है कि बाजार, कोई ऐसा मार्केट नहीं है कि कोई नहीं जानता है कि राजेश यादव कोई हरजन कास्ट गायिका को रखे थे। सारे लोग जानते हैं, किस किस लोगों को झूठ बनाएगा वो।
ये तकरीबन चौदह साल से न्याय की भीख मांग रही हैं, इनको अभी तक न्याय नहीं मिला। अच्छा, आप प्रशासन के पास गई तो प्रशासन क्या आश्वासन दिया? उनको कभी गिरफ्तार उफ्तार किए थे या नहीं? उनसे कुछ सवाल जवाब हुआ? वो कभी सामने आपके आए थे?
जी नहीं, अभी तक तो मेरे सामने नहीं आया।
नहीं, जब 2000 जैसे आपके साथ जब से उन्होंने गलत किया, जैसे उस 2011 के और अब तक तकरीबन तेरह साल हो रहे हैं, तेरह साल हो रहे हैं ना, तो तेरह साल के अंदर कभी उनसे मुलाकात आपकी हुई राजेश यादव से?
जी जी। जी बिल, जी बिल्कुल मुझसे मुलाकात हुई थी, वो मेरे घर पे भी आया था। मुझसे बोला कि जो गलतियाँ हुई है उस गलतियाँ को भूल जाओ, जो है कि आ, हमारे साथ चलो। हम कहे ठीक है, हमारा एक शर्त है, हम तुम्हारे साथ चलेंगे। बोला कैसा शर्त? हम कि हमारा बेटा तेरह साल का, अरे पाँच साल का हो गया है, पहले हमारे बेटे का आधार कार्ड बनवाओ, अपना पिता का नाम दो, उसके बाद में तो मैं आपके साथ चलूँगी। जब आधार कार्ड बन गया तो मैं सीधा इनकार कर दी कि मैं नहीं जाऊँगी।